नमस्कार दर्शकों, मैं हूं navika kumar और आप जुड़ रहे हैं मेरे साथ sawal Public Ka शो पर। संसद से अयोग्य घोषित हो चुके Rahul Gandhi 5 अप्रैल को कर्नाटक के कोलार में सत्यमेव जयते रैली करेंगे। 2019 में कोलार में ही Rahul Gandhi ने मोदी सरनेम के खिलाफ अपमानजनक बयान दिया था, लेकिन जब राहुल खुद के खिलाफ आए सूरत कोर्ट के फैसले के बाद सत्यमेव जयते कहने का राजनीतिक दांव चलने जा रहे हैं, जब कांग्रेस समेत अन्य पार्टियां आरोप लगा रही हैं कि अडानी का भ्रष्टाचार छिपाने के लिए विपक्ष को टारगेट किया जा रहा है, तब प्रधानमंत्री Narendra Modi ने साफ किया है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ एक्शन रुकेगा नहीं। इस बीच आज पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee ने कोलकाता में मोदी सरकार के खिलाफ 2 दिनों का धरना शुरू किया है। इस धरने में एक BJP वॉशिंग मशीन दिखाई गई है जिसमें काला कपड़ा डालने पर सफेद कपड़ा बाहर निकलता है। सुनिए ममता का ये नया विरोध।
Washing machine, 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 washing machine.
तो आज पब्लिक का सवाल है कि क्या भ्रष्टाचार पर मोदी सरकार के एक्शन से विपक्ष में हड़कंप मचा है? क्या Mamata Banerjee और Rahul Gandhi जैसे नेता अब राजनीतिक संकट में घिर चुके हैं? और क्या भ्रष्टाचार के खिलाफ मोदी का हार्ड लाइन जनता को मंजूर है? यही है आज sawal Public Ka. भ्रष्टाचार के मुद्दे पर दिल्ली में हो रही आर पार के बीच आज कर्नाटक में चुनावी तारीख आ गई है। 10 मई को कर्नाटक में वोट पड़ेंगे, 13 मई को नतीजे आएंगे। कर्नाटक में भ्रष्टाचार बड़ा मुद्दा है। बासवराज बोम्मई जो मुख्यमंत्री हैं कर्नाटक के, उनके ऊपर आरोप लगाया है 40% कमीशन लेने वाले मुख्यमंत्री, और ये कहकर कांग्रेस ने पे सीएम कैंपेन चला रहा, रही है। लेकिन खुद कर्नाटक कांग्रेस के अध्यक्ष डी के शिवकुमार मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों में ईडी जांच के घेरे में हैं। हाल ही में मांड्या की एक जनसभा में डी के शिवकुमार करेंसी नोट उड़ाते हुए दिखे और ये बड़ा मुद्दा BJP के हाथ लगा है। इस सब के बीच भ्रष्टाचार के खिलाफ एक्शन को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi का दो टूक बयान चर्चा में है। सुनिए प्रधानमंत्री Narendra Modi का कल का ये बयान।
आज भ्रष्टाचार में लिप्त जितने भी चेहरे हैं वो सब एक साथ एक मंच पर आ रहे हैं। मैं जहां जाता हूं लोग यही कहते हैं, मोदी जी रुकना मत। लेकिन इनके झूठों आरोपों से न देश झुकेगा न भ्रष्टाचार के विरुद्ध कार्रवाई थमने वाली।
प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कल भ्रष्टाचार के मामलों पर एक्शन की रिपोर्ट कार्ड भी दी थी। प्रधानमंत्री के मुताबिक 2004 से 14 के बीच करीब 5000 करोड़ की संपत्ति prevention of money laundering act के तहत जब्त हुई थी, लेकिन पिछले 9 साल में यह रकम एक लाख दस हजार करोड़ से ज्यादा संपत्ति जब्त होने की है। पीएमएलए के तहत दर्ज केसेस के मामले दुगने हुए हैं और पीएमएलए के तहत 15 गुना गिरफ्तारियां ज्यादा बढ़ गई हैं। लेकिन जिसे सरकार उपलब्धि बता रही है, विपक्ष उसे उत्पीड़न कह रहा है। पिछले हफ्ते 14 दलों ने ईडी सीबीआई जांच पर गाइडलाइन बनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दस्तक दी थी। बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee कथित जन विरोधी मोदी सरकार के खिलाफ 2 दिनों का धरना भी दे रही हैं। उन्होंने इस धरने में दावा किया है कि 2024 में मोदी सरकार नहीं आएगी, BJP को जनता की मदद से आर्टिकल 420 दिखाया जाएगा। विपक्ष के अन्य नेताओं के सुर भी बेहद तीखे हैं। सुनिए विपक्ष के इन बयानों को।
खुद ही उनको मालूम है, एक एक एमएलए के पास आठ आठ करोड़ रुपए मिलते हैं, इन्हों एक्शन नहीं लेते हैं। यहाँ पर अपोजिशन का कोई छोटा मोटा भी मिला है, उसको इतना बड़ा बनाते हैं और उसको निकालो, इसको निकालो, ईडी को बुलाओ करते हैं।
ईडी और सीबीआई ने इस देश के सारे भ्रष्टाचारियों को एक पार्टी में इकट्ठा कर दिया। मंच पे इकट्ठा नहीं किया, एक पार्टी में, इनकी पार्टी में इकट्ठा कर दिया सारे भ्रष्टाचारियों को। ईडी वाले आते हैं, सीबीआई वाले आते हैं, रेड मारते हैं, यहाँ बंदूक रखते हैं, कहते हैं बता जेल जाना है कि BJP में जाना है।
सबसे ज्यादा झूठा अगर कोई है तो भारतीय जनता पार्टी, मक्कार कोई है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग। सदन में मैंने मांग की कि टॉप टेन माफियाओं की सूची जारी कर दो।
तो आज sawal public ka नंबर एक, भ्रष्टाचार के खिलाफ मोदी की हार्ड लाइन के आगे विपक्ष का कैंपेन कितना कारगर है? सवाल नंबर दो, सत्यमेव जयते रैली के बहाने क्या Rahul Gandhi सूरत कोर्ट के फैसले को चुनौती देंगे? सवाल नंबर तीन, भ्रष्टाचार के मुद्दे पर कर्नाटक का चुनाव 2024 की लड़ाई का ट्रेलर होगा। और सवाल नंबर चार, एंटी मोदी अभियान में ममता एकला चलो रे की राह पर हैं। यही है आज sawal public ka. और इन सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं BJP के प्रवक्ता प्रेम शुक्ला जी, सुभ्रांश राय कांग्रेस के लीडर हैं, रजत सेठी पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, आशुतोष जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, मोहम्मद तौसीफुर रहमान तृणमूल कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, कुलदीप कुमार आम आदमी पार्टी के एमएलए और प्रवक्ता हैं। मेरा पहला सवाल सुभ्रांश राय जी से। सुभ्रांश राय जी, आप भ्रष्टाचार का अगर आरोप लगा रहे हैं BJP पर और कर्नाटक के चुनाव होने वाले हैं, तो उन तस्वीरों को क्या कहेंगे जो आज सोशल मीडिया और हर चैनल पर हैं, जहां डीके शिवकुमार मांड्या में पांच पांच सौ रुपए के नोट जनता के ऊपर फेंक रहे हैं? तो ये नोट आ कहां से रहे हैं और क्या भ्रष्टाचार का मुद्दा बिल्कुल देश में किसी को भी उठाना नहीं चाहिए, क्योंकि भ्रष्टाचार से विपक्ष एक हो जाता है?
नविका जी, भ्रष्टाचार का मुद्दा पूरे हिंदुस्तान को उठाना चाहिए। कर्नाटक का चुनाव दो बड़े बड़े बिंदुओं पर होगा। पहला ये, कर्नाटक के मुख्यमंत्री का 40 परसेंट पेसीएम जो पूरी सोशल मीडिया पे फैला हुआ है, जग जाहिर है। और दूसरा, Narendra Modi जी का अडानी से रिश्ता क्या है? जेपीसी Narendra Modi जी क्यों नहीं बैठा रहे? आखिर उनकी क्या मजबूरी है कि जब भी विपक्ष, देश लोकतंत्र के चुने हुए सांसद जब जेपीसी की मांग करते हुए पार्लियामेंट में जाते हैं तो भारतीय जनता पार्टी पार्लियामेंट को क्यों स्थगित कर देती है? और मैं आपको थोड़ा सोशल मीडिया से बड़ा बताता हूं। लोकतंत्र में चुनी हुई विधानसभा का मुख्यमंत्री दिल्ली के श्री अरविंद केजरीवाल, 48 घंटा हो गया लगभग लगभग, उन्होंने दिल्ली विधानसभा के फ्लोर पे Narendra Modi का अडानी के साथ रिश्ता जगजाहिर किया है, क्योंकि उन्होंने साफ साफ बताया कि उनको भारतीय जनता पार्टी के जिस किसी मित्र ने कहा है कि जो Narendra Modi अपनी पत्नी के काम नहीं आए, जो Narendra Modi अपनी माता के काम नहीं आए, जो Narendra Modi अपने गुरु के काम नहीं, आखिर ऐसी कौन सी दोस्ती है कि वो अडानी के साथ निभा रहे हैं? इसका मतलब वो सारी दौलत अडानी की नहीं है, वो सारी दौलत जो है वो Narendra Modi की है। और जब तक हिंदुस्तान में लोकतंत्र जिंदा रहेगा, दिल्ली विधानसभा के पार्लियामेंट के फ्लोर पे ये बात रिकॉर्डेड मौजूद रहेगी।
आप बहुत बड़ा आप बहुत बड़ा आरोप लगा रहे हैं और इतनी निजी किस्म की टिप्पणी सुभ्रांश राय जी, इतनी निजी किस्म की टिप्पणी किसी के खिलाफ भी नहीं होनी चाहिए।
Madam please, madam please, madam please सुनिए, नविका जी प्लीज, नविका जी, नविका जी, नविका जी प्लीज, आप मैडम नविका जी प्लीज, आप मुझे सुन तो लीजिए।
और, और आधार तो बताइए, कोई इसके बारे में एविडेंस तो दीजिए। लेकिन सुभ्रांश राय जी, क्या कांग्रेस पार्टी इसी तरह के लांछन लगाएगी, इसी तरह के आरोप लगाएगी?
नविका जी, नविका जी, नविका जी, नविका जी, आप अब आज जी नहीं, आप सुनिए एक मिनट नविका जी, नविका जी, नविका जी, नविका जी सुनिए ना, अरे मैडम सुनिए तो सही, सुनने के लिए, अरे एक मिनट नविका जी आपने बोलने के लिए बुलाया ना, सुनिए पहले, जी नहीं सुनिए, नवि, नविका जी पहले सुनिए, नहीं नहीं नहीं, नहीं सुनिए पहले, नहीं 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 रुकिए पहले, नहीं नहीं एक मिनट, नहीं आप नहीं आएंगी नविका, पहले आप सुनिए, नहीं तो मैं आपका शो छोड़ के जा रहा हूं।
मामला कोर्ट में है, कोर्ट की इंतजार नहीं करेगी, लेकिन बाहर कुछ भी कहेगी। और अगर अवमानना का कोई केस उनके सामने कोर्ट सजा सुनाती है तो सत्यमेव जयते शुरू हो जाता है। सुभ्रांश राय जी, सुभ्रांश राय जी, मैं दोबारा आऊंगी, आपके 60 सेकंड खत्म होने के बाद ही मैं बोली हूं, मैंने बीच में नहीं टोका आपको, लेकिन, लेकिन सुभ्रांश,
नविका पहले आप सुनिए, नविका पहले आप सुनिए, जी नहीं आपको एक मिनट रुकिए नविका जी, आपको सुनना पड़ेगा। आप Narendra Modi का एजेंडा मत चलाइए। ये सारी बातें उन्होंने विधानसभा के फ्लोर पे कही।
मैं किसी का एजेंडा नहीं चला रही, मैं किसी का एजेंडा नहीं चला रही।
48 घंटों में भारतीय जनता पार्टी ने क्या कोई डिफॉर्मेशन किया है?
सुभ्रांश राय जी, मैंने 60 सेकंड का समय दिया आपको, आपका समय, आपका समय अब समाप्त हुआ है।
नहीं नहीं आप क्यों बीच में आ रही है मैडम, चुप रहिए ना, देश को सुनने दीजिए, आप बीच में क्यों आ रही?
प्रेम शुक्ला जी जवाब देंगे, मैं आऊंगी आपके पास, डिबेट अभी शुरू हुई है।
मैं पूछ रहा हूं, अरविंद, अरविंद केजरीवाल जी ने जो आरोप लगाया है Narendra Modi के ऊपर विधानसभा के फ्लोर पे, क्या भारतीय जनता पार्टी और Narendra Modi ने कोई डिफॉर्मेशन किया है?
आप, आप मुझे डराइए और धमकाइए मत नेशनल टेलीविजन पे, मुझे अपना काम करना आता है, मुझे, मुझे किसी से डर भी नहीं लगता और ना मुझे आपका सर्टिफिकेट चाहिए।
इसका मतलब ये साफ शब्दों में कि Narendra Modi ही मुख्य मालिक हैं अडानी की दौलत का।
आप थोड़ा सा थम जाइए।
आखिर इसी कारण से Narendra Modi जो है अडानी को नहीं बचा रहे हैं, वो स्वयं को बचा रहे हैं।
प्रेम शुक्ला जी, प्रेम शुक्ला जी, आज आप जवाब दीजिए जो आरोप लगे हैं और जो
और आप प्लीज बीच में मत बोलिए,
जी
मुद्दे उठाए हैं सुभ्रांश राय जी।
ये जग जाहिर है कि आपको भाजपा के लिए बोलना है, लेकिन प्लीज बीच में मत बोलिए। जी नहीं नहीं, आप गलत, आप, आपने नहीं, आपने मेरी बात को जनता के पास पहुंचने नहीं दिया।
देखिए, सुभ्रांश राय जी ने जिस निकृष्ट तरह, निकृष्ट तरह की टिप्पणी की है वो अपने आप में निंदनीय है।
जनता को पता होना चाहिए।
अपनी मां के काम आने का यह अर्थ नहीं है कि पूरे गांव को लूट के मां के चरणों में समर्पित कर देना, जो कांग्रेसी परंपरा है।
आप अरविंद केजरीवाल की बात का जवाब दे दीजिए, अरविंद केजरीवाल की बात का आप जवाब दे दीजिए, केजरीवाल की बात का जवाब दे दीजिए मान्यवर, उन्होंने तो विधानसभा के फ्लोर पे कहा है।
कांग्रेसी परंपरा है श्रीमान संजय गांधी जनता की संपत्ति को लूटकर जो है वो मारुति उद्योग कंपनी खड़ा कर रहे थे। श्रीमती सोनिया गांधी राजीव गांधी के प्रधानमंत्रित्व काल में क्वात्रोकी को घर में बैठा के दुनिया भर की डील कर रही थी, एंडरसन से डील चल रही थी, क्वात्रोकी से डील चल रही थी।
शुक्ला जी, आप अरविंद केजरीवाल के बातों का जवाब दीजिए, कोर्ट में दीजिए, विधानसभा के फ्लोर पे दीजिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दीजिए।
इस तरह की डील करना जो है ये माँ के काम आना नहीं, परिवार के काम आना नहीं है। संवैधानिक लोकतंत्र में जनता की सेवा करना ही किसी भी संवैधानिक पद पर बैठे दायित्वधारी से अपेक्षित है और आदरणीय Narendra Modi जी भली भांति कर रहे हैं।
एक राज्य के चुने हुए मुख्यमंत्री ने आप पे आरोप लगाया है, आप जवाब दीजिए। आप ये टीवी पे क्यों बात कर रहे हैं? टीवी बहस को देश नहीं मानता, टीवी भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा सेट करता, और वो भी खासकर Times Now Navbharat जैसा चैनल।
और आदरणीय Narendra Modi जी ने जिस तरह से भ्रष्ट तंत्र के खिलाफ, वंश तंत्र के खिलाफ जिस तरह का अभियान चलाया है और उसको जनता जिस तरह से सतत समर्थन दे रही है, उसके कारण स्वाभाविक तौर पर भ्रष्टाचारियों के पिछवाड़े में भयंकर आग लगी हुई है और लगातार वो चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं, चीखने चिल्लाने से फर्क नहीं पड़ेगा, हम लगातार कार्रवाई करेंगे।
माफ कीजिएगा प्रेम, प्रेम शुक्ला जी, प्रेम शुक्ला जी, नियंत्रित रखिए अपनी स्पीच को। द-, सुभ्रांश राय जी, अगर आपे से बाहर हो रहे हैं तो आप भी आपे से बाहर होंगे, तो किस तरह से इस देश में कोई भी डायलॉग चलेगा, कोई भी वार्तालाप होगी?
मैं तो नियंत्रित ही कह रहा हूं, मैंने कोई गलती, मैंने कोई अभद्र शब्द का प्रयोग नहीं किया
माफ कीजिएगा, मैं बिल्कुल, मैं आप अपनी, आप, मैं सारे पैनलिस्ट को कहना चाहती हूं, हर, हर इंसान को इस लोकतंत्र में अपनी बात रखने का पूरा पूरा हक है, लेकिन जिम्मेदारी हम सबकी बनती है, जिम्मेदारी हम सबकी बनती है और जिम्मेदारी में अपने ऊपर थोड़ा सा अंकुश बनाए रखिए।
नाविका जी, मैंने कोई अभद्र शब्द का प्रयोग नहीं किया है।
आप लोग पार्लियामेंट में जो करते हैं वो हमारे नियंत्रण में नहीं है, लेकिन मेरी डिबेट पर कम से कम अभद्र भाषा मैं कम से कम इसको जगह नहीं दे सकती। माफ कीजिएगा, ये ये मेरा लोकतंत्र इस तरह से नहीं होता और ये मेरी लोकतंत्र की कल्पना भी नहीं है। लेकिन मैं पूछना चाहती हूं कुलदीप कुमार जी से, मैं मैं सबको कह रही हूं, मैं सबको कह रही हूं और सबको मौका मिलेगा।
नहीं, नाविका जी ने कौन सा अभद्र शब्द प्रयोग किया, कृपया रेखांकित कर दे मैं
कुलदीप कुमार जी आम आदमी पार्टी से, मैं आपसे पूछना चाहती हूं, भ्रष्टाचार का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है। इस देश में लोग मेहनत करते हैं सुबह से शाम तक, किसी को दो रोटी मिलती है, किसी को शायद वो भी नहीं मिलती। अब इस देश में लोगों के सामने आप क्या एग्जाम्पल रखना चाह रहे हैं कि भ्रष्टाचार राजनीतिक दलों के लिए मुद्दा ही नहीं है?
देखिए।
अगर एक भ्रष्टाचार का आरोप लगाएगा तो दूसरा कहेंगे नहीं तुम भ्रष्ट हो। कोई एविडेंस या आरोप और अभद्र भाषा यही बन चुका है चलन इस लोकतंत्र का। कुलदीप कुमार जी, मैं आपसे पूछना चाहती हूं, आप जनता को रिप्रेजेंट करते हैं दिल्ली की असेंबली में, आप आप अपनी बात कहिए कि क्या भ्रष्टाचार के बारे में इस देश की जनता को भूल जाना चाहिए? आपके 60 सेकंड शुरू होते हैं अब।
नविका नविका जी देखिए, आपने प्रेम शुक्ला जी को सुन लिया, इनका चाल चेहरा देख लिया, इनकी भाषा देख ली, लेकिन नविका जी मुझे कहना है कि भ्रष्टाचार का जो मुद्दा अडानी पे उठ रहा है, इसका केवल एक ही कारण है कि इस देश के प्रधानमंत्री बारहवीं पास हैं, इस देश के प्रधानमंत्री कम पढ़े लिखे हैं। अगर इस देश के प्रधानमंत्री कम पढ़े लिखे नहीं होते, और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि देखिए चाहे नोटबंदी का फैसला हो, उन्होंने वो ले लिया नोटबंदी का फैसला, उनको बताया कि उससे भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा, आतंकवाद खत्म हो जाएगा, कुछ खत्म नहीं हुआ। वो तीन कृषि कानून लेके आए, बाद में उन्हें वापस लेने पड़े, उन्होंने उनको किसी ने आके बता दिया, उन्होंने उसको कर दिया। कभी वो कहते हैं नाली से गैस निकाल के चाय बना लो, कभी वो कुछ कहते हैं। मतलब प्रधानमंत्री जी अगर पढ़े लिखे होते तो इस तरह की बातें प्रधानमंत्री जी नहीं करते। और प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि विपक्ष, ईडी ने विपक्ष को इकट्ठा कर दिया। मैं कहता हूं कि इस देश के सारे भ्रष्टाचारियों को, लुच्चों को, लफंगों को, गुंडों को, मवालियों को, महिलाओं को उत्पीड़न करने वाले सारे के सारे उनको भाजपा में शामिल कर दिया, वो सारे के सारे लोग इकट्ठा हो गए। और ये आज बंदूक के जोर पे अडानी को जो कॉन्ट्रैक्ट दिलाने का काम प्रधानमंत्री करते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री अडानी तो कमीशन एजेंट है खाली, पीछे तो प्रधानमंत्री जी हैं, सारा का सारा प्रधानमंत्री जी का पैसा है, केवल और केवल अडानी ने तो कमीशन लेता है और प्रधानमंत्री जी को इकट्ठा करके देता है।
चलिए आपके 60 सेकंड खत्म हो गए और मैं कुलदीप कुमार जी आपको बताना चाहती हूं, शायद आपने इस देश का संविधान नहीं पढ़ा और शायद आपने पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट नहीं पढ़ा, क्योंकि संविधान पहले तो पढ़े लिखे या ना पढ़ ना पढ़े लिखों में कोई अंतर नहीं करता, गरीब अमीर में कोई अंतर नहीं करता, बड़े छोटे में कोई अंतर नहीं करता, हर किसी का समान हक है इस देश में रहने का और इस देश में चुनाव भी लड़ने का।
केवल केवल प्रधानमंत्री जी को आज बंदूक की नोक पे जिस प्रकार से बड़े बड़े टेंडर लिए जा रहे हैं, उद्योगपतियों टेंडर लिए जा रहे हैं। नविका जी, नविका जी, लेकिन देश के प्रधानमंत्री को पढ़ा लिखा होना जरूरी है।
पहले तो मैं आपको संविधान की बात बता दूं, दूसरी बात बता दूं कि शायद सुप्रीम कोर्ट का आपने वर्डिक्ट भी नहीं पढ़ा जब ये मुद्दे उठाए गए थे कि प्रधानमंत्री की डिग्री और तमाम चीजों के ऊपर, ये ये मैं आपको बता दूं।
अगर देश के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे नहीं होंगे तो नोटबंदी जैसे फैसले लेंगे, वो चाय से गैस बनाने की बात करेंगे, वो गुरु नानक और कबीर की बात करेंगे एक साथ बैठ के प्रधानमंत्री।
लेकिन मुद्दा और नोटबंदी वाला जो मुद्दा था, नोटबंदी वाला जो मुद्दा था उस पर भी सुप्रीम कोर्ट का आ चुका है वर्डिक्ट। सवाल यह है कि क्या गरिमा लांघना एक नया स्टाइल ऑफ कैंपेन और तिल का पहाड़ बनाना, किसी को भी कुछ भी कहकर निकल जाना, अवमानना पर सड़कों पर लड़ना लेकिन कोर्ट में नहीं जाना, ये ये किस तरह की प्रथा हम इस देश में दिखा रहे हैं राजनीतिक दलों द्वारा?
नविका जी, जिन लोगों की उस नोटबंदी में जान गई, क्या प्रधानमंत्री जी वापस कर सकते हैं? जिन 700 किसानों की कृषि कानून में जान गई, क्या प्रधानमंत्री जी उसको वापस कर सकते हैं? उनको लौटा सकते हैं प्रधानमंत्री जी?
और रजत सेठी जी, मेरा आपसे सवाल यही है, क्या इस तरह की भाषा, इस तरह के आरोप कि कुछ भी बोल दो, कहीं भी बोल दो, अब आरोप लगाना जो है वो सबसे आसान काम हो गया है, आरोप लगाइए, चलते बनिए।
नविका जी, मैं इस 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 विषय पे मैं जनता का भी एक पर्सपेक्टिव रखना चाहता हूँ। ज़्यादातर नेता ज़रूर अपने हितों के लिए, राजनीतिक हितों के लिए रखते हैं विषय, उसमें जनता का क्या पर्सपेक्टिव होना चाहिए वो कई बार भूल जाते हैं। मैं अगर आपको बताऊं कि विपक्ष जब उठा कि उसको एक मोर्चा लामबंद करना है प्रधानमंत्री मोदी जी के, के विरोध में 2024 को ध्यान में रखते हुए, तो बात उठी कि क्या ये जेपी जैसा एक आंदोलन खड़ा कर सकते हैं जैसा उन्होंने इंदिरा गांधी के विरोध में किया था। तो इनका एक्सपेक्टेशन तो है जेपी का आंदोलन खड़ा करना, इनके जो विषय होते हैं वो इतने हल्के स्तर के विषय होते हैं। जो नैतिक नेतृत्व देने की बात है, हर देश में, हर डेमोक्रेसी में एक जरूरत होती है कि विपक्ष एक नैतिक प्लैंक तो दे सके, एक नैतिक लीडरशिप तो दे सके देश को। वो कौन सा नेता है? आप किसी भी चेहरे को देख लीजिए। आप Mamata Banerjee की बात कर रही हैं, वो किस तरह से बोलती हैं कि ईडी सीबीआई देश हित में नहीं देश विरोध में काम कर रहे हैं, जब उनके खुद के नेता पेटी से पेटी माल निकल रहा है, पैसे निकल रहे हैं, नोट निकल रहे हैं, जिसकी कोई हिसाब नहीं है। आप किसी भी नेता को देखिए, सबके साथ यही समस्या है। तो मॉरल लीडरशिप आएगी कहां से? और वो आएगी नहीं तो इनका कोई मूवमेंट खड़ा होने नहीं वाला। इनके जितने भी ये हैं, ये सब जीरो सम गेम में फंस जाएंगे, तेरा मेरा करेंगे और 24 भी निकलेगा, 29 भी निकलेगा।
मैं तौफीक तौसीफुर रहमान साहब से पूछना चाहती हूं, क्या सिर्फ आरोप लगाना, BJP की वॉशिंग लगाना, ये ये अच्छा लगता है, ये शायद कुछ समय के लिए बड़ा आ, आ, सोशल मीडिया में चलने वाला एक जरूर क्लिप लगता है, लेकिन सवाल ये है कि क्या तृणमूल कांग्रेस की जो सरकार है उनके मंत्री के जानने वालों के घर से इतने सारे करोड़ पैसे नहीं निकले थे। क्या आप इसको आप झुटला सकते हैं कि बार बार बेल मांगने पर उस मंत्री को अब तक, पूर्व मंत्री को अब तक बेल नहीं मिली है? जो बातें कोर्ट की न्यायालय न्यायालय की विषय की होती हैं उसके ऊपर हर चीज को एक ना एक तरीके से राजनीतिक रंग देना, ये कहां तक सही है? क्या हम तमाशा बनाना चाहते हैं इस देश में कि कानून ना रहे, जो भी हो बस संसद में या राजनीतिक दलों के लोग उसका मजाक बना दें और उसका बिल्कुल धज्जियां उड़ा दें और कानून इस देश से हटा दें? सवाल आज जनता आपसे पूछ रही है कि जब आपको कानून फॉलो करने की बात आई तो कानून की धज्जियां उड़ेंगी क्या?
नविका जी आपको नमस्कार और मेरे सभी पैनलिस्ट को नमस्कार। देखिए, सबसे बड़ी बात है, अगर जब कानून की बात आ रही है और आप वो मेरे फेलो पैनलिस्ट जब ये कह रहे थे कि आ, पेटी पेटी पैसा पकड़ाया जा रहा है, तो वो लोग तो अरेस्ट भी हो रहे हैं, उनके ऊपर कार्रवाई भी चल रही है और चलना भी चाहिए जो है, मगर end of the day court decide करेगा और हम कानून के साथ भी हैं। रही बात आप कह रही हैं कि मार्केटिंग हो रही है, वॉशिंग मशीन लगाया जा रहा है, तो देखिए आज भारत का सबसे बड़ा जो बदनसीबी यही है कि मैं नाम नहीं ले रहा हूं, बदनसीबी यही है कि चोर निकले हैं बाजार में चोरी को छुपाने और चोरी को बंद करने के लिए। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या honourable prime minister of India हमारे जो Narendra Modi साहब हैं, क्या वो सबसे पहले प्रधानमंत्री जो करप्शन के खिलाफ लड़ रहे हैं? 47 के बाद से और आज़ादी के पहले, आज़ादी के बाद भी जितने भी गवर्नमेंट आई, जितनी भी सरकारें आई, सबने करप्शन के अगेंस्ट लड़ा। इसमें कोई नई बात तो नहीं है। आप करप्शन के बाद आपने ये पावर जरूर दिखाया है कि कैसे बेगुनाह को अरेस्ट किया जाता है, कैसे उनको फ्रेम किया जाता है, कैसे उनको फंसाया जाता है। ये उनके ऊपर ये मार्केटिंग सीखना पड़ेगा किस हिसाब से Narendra Modi जी ने सिखाया है। बात अदानी पे होती नहीं है, पार्लियामेंट पे अदानी पे बात, लोग अरेस्ट हो जाते हैं, किसी के सदस्यता हटा दी जाती है, किसी का घर छीन लिया जाता है। देखिए आज जो रेड रोड में जो बैठा गया है, मैं आपको बताते चलूं कि वहां दीदी बैठी है, वॉशिंग मशीन तो लगी, वो तो पुरानी बात है, मगर हम वहां बैठे हैं, 11 लाख लोगों की सैलरी बाकी है, जो दिसंबर में हमें पैसा मिलने वाला था वो हमें मिला ही नहीं। मैं तो हाथ जोड़ के यही निवेदन कर रहा हूं, आप इतनी बड़ी वरिष्ठ पत्रकार हैं और Navbharat भी इतना अच्छा चल रहा है, Times Now group इतना अच्छा चल रहा है, मैं तो इस आपके माध्यम से यही कहना चाहता हूं, दुश्मनी अपनी जगह है। दिसंबर से हमारे पास पैसा नहीं आया हमारे राज्य में, वो पैसे को रिलीज कर दिया जाए, घर का जो योजना का जो पैसा आठ हजार करोड़ वो रिलीज कर दिया जाए।
आशुतोष जी, आशुतोष जी, गरीबी हटाओ ये ये जो नारा है ये कब से चल रहा है?
मेरी तो यही अपील है। बाकी Narendra Modi जी को सलाम है।
आज भ्रष्टाचार के खिलाफ मुहिम चली चली है तो उसको बताया गया है कि क्या इससे पहले नहीं हुई? गरीबी हटाओ भी इससे पहले हुई थी, भ्रष्टाचार के खिलाफ भी पहले भी नारे लगे हैं, अब भी एक्शन हो रहा है। बात यह है कि इस वक्त जो लड़ाई है वो पर्सनल और आर पार की है। अगर कोर्ट का भी डिसीजन आता है तो उसको भी राजनीतिक रंग दिया जाता है। ये ये किस तरह की लड़ाई है और ये कहां जाकर रुकेगी, आज जनता का यही सवाल है।
नहीं, मुझे लगता है नविका जी बहुत ही अनफॉर्चुनेट है, दुर्भाग्यपूर्ण है। दुर्भाग्यपूर्ण इसलिए क्योंकि जिस तरीके की पॉलिटिक्स आज हो रही है, बहुत सारे ऐसे लोग इस पॉलिटिक्स में शायद नहीं जाना चाहेंगे, क्योंकि अगर किसी के का मान मर्दन होगा, किसी की मानहानि की जाएगी, किसी के साथ बदतमीजी की जाएगी, किसी को ओपन टेलीविजन नेशनल चैनल पे गालियां बकी जाएंगी, तो फिर जाहिर सी बात है फिर कौन कौन आदमी अपनी बेइज्जती कराना चाहेगा। एक आम आदमी तो चाहेगा कि अपने घर पर बैठे। सवाल इस बात को लेकर यह है कि देश के प्रधानमंत्री से उम्मीद है कि कानून का पालन होना चाहिए। कानून सिर्फ किसी एक पार्टी के लिए या उनसे जुड़े हुए लोगों के लिए के, के लिए हो और दूसरे लोगों के लिए ना हो, तो ऐसा नहीं हो सकता। आपने ईडी के केसेस के बारे में बात की, 95% केसेस जो है वो ईडी को वो, वो विपक्षी पार्टियों के खिलाफ है। सीबीआई के भी 95% केसेस जो राजनीतिक मामलों के हैं वो विपक्षी पार्टियों के हैं। तो क्या ये लोग सवाल नहीं पूछेंगे कि जो कि BJP के अंदर क्या भ्रष्टाचार नहीं है, क्या वहां भ्रष्टाचारियों की जमात नहीं है, क्या वहां पे सारे दूध के धुले हुए हैं? जब इस तरीके का सवाल उठेगा तो यह सवाल लोगों के बीच में जाएगा। और जब अडानी के मसले में सवाल पूछा जा रहा है, किसी ने यह नहीं कहा कि अडानी भ्रष्टाचार है या किसी ने यह नहीं कहा कि मोदी जी भ्रष्टाचार है, लेकिन यह सवाल तो पूछा जाएगा कि एक, एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के हवाले से अगर पूछा जा रहा है तो उसका जवाब देना चाहिए, बजाय उस पर ईमानदारी से इन्वेस्टिगेशन करने के। अगर वो इसी तरीके से लटका रहेगा तो लोग तो सवाल पूछेंगे। और आपको याद होगा आपके चैनल पे आज से डेढ़ महीने पहले मैंने कहा था कि यह भारत की अर्थव्यवस्था के लिए और भारत के साख के लिए जरूरी है कि उस रिपोर्ट पर बहुत आनंद फॉरेन में कर दिया जाए। यहां तक कि हरीश साल्वे ने भी यह बात कही थी कि बहत्तर घंटे के अंदर इस, इस पूरे मसले पर दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। अभी तक इस पर बात नहीं हो पा रही है, तो लोग तो सवाल पूछेंगे ना फिर उस पर।
बिल्कुल। और प्रेम शुक्ला जी, मुद्दा इस वक्त यह है जो जो आशुतोष जी उठा रहे हैं, देश में भ्रष्टाचारी सब एक तरफ हैं, विपक्ष की तरफ, और दूसरी तरफ कोई भी नहीं है।
जी
पचानवे फीसदी केसेस जो हैं वो विपक्षी पार्टियों की तरफ हैं, उनके लोगों की तरफ हैं। BJP की किसी सरकार, किसी एमएलए, एमपी पर कोई भी आरोप नहीं है, ऐसा तो नहीं है। कहा जाता है ना कि जब आप सत्ता में हो तो आपकी परसेप्शन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। You don't only have to do justice, you have to be seen to be doing justice. यानी कि आपको न्याय करना नहीं है, आपको दिखना भी चाहिए कि आप न्याय कर रहे हैं। तो ये मुद्दा अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए तो आप क्या जवाब देंगे?
नाविका जी, एक तो आपकी ऑडियो बहुत क्लियर नहीं है, उस पर से मैं जो कुछ समझ पाया हूं उसके आधार पर मैं उत्तर दे रहा हूं। पहली बात कि अगर मान लीजिए विपक्ष के लोगों के खिलाफ प्रमाण हैं और भ्रष्टाचार के प्रमाण हैं, तमाम प्रमाणों के बावजूद उनके खिलाफ सिर्फ इसलिए कार्रवाई नहीं होनी चाहिए क्योंकि सत्ता पक्ष के लोगों के खिलाफ कोई प्रमाण नहीं है। सत्ता पक्ष के लोगों के खिलाफ बिना प्रमाण के कार्रवाई कर दी जाए और विपक्ष के खिलाफ प्रमाण रहते हुए भी कार्रवाई न की जाए, भाई श्रीमती सोनिया गांधी जब सत्ता पक्ष में थी तब उनके खिलाफ नेशनल हेराल्ड के गबन का मामला हुआ। शिकायत जो है श्रीमान सुब्रमण्यम स्वामी ने विविध एजेंसियों की, एजेंसियों ने जब उसका कॉग्निजेंस नहीं लिया तो वो कोर्ट गए और कोर्ट से ऑर्डर लेकर आए। इसी तरह से 2G के मामले में भी हुआ। किसी भी के खिलाफ अगर शिकायत है, प्रथम दृष्टया प्रमाण है, तो विधि ये है कि आप संबंधित एजेंसियों को शिकायत करेंगे। संबंधित एजेंसियां अगर उसका कॉग्निजेंस नहीं लेंगी तो आप अदालत जाएंगे और आदेश ले आएंगे। तो इस काम में तो कहीं से भी विपक्ष के लोग लगते नहीं। ये ये कह रहे हैं कि हमारा भ्रष्टाचार आपने पकड़ लिया है, आप औरों को क्यों नहीं पकड़ ले रहे हैं जिनके खिलाफ इनके पास कोई प्रमाण नहीं है। तो ये तरीका जो है, ये सही तरीका किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था में नहीं हो सकता। अब बात रही अडानी वाले मामले को, अगर हम देख लें, हिंडनबर्ग जो अमेरिका में अपने देश में शॉर्ट सेलिंग कंपनी होने के नाते उस पर किसी भी प्रकार की रिपोर्ट लगाने के लिए प्रतिबंध है, उसके एक रिपोर्ट के आधार पर एक भारत के उद्योगपति के विरुद्ध आप कार्रवाई करने को कह रहे हैं। तो भाई विदेश में केजीबी ने बाकायदा उसके जो है एक एक्स ऑफिसर ने श्रीमती सोनिया गांधी को श्रीमती इंदिरा गांधी के घर में केजीबी के लिए जासूसी करने का आरोप लगाया।
अरे नहीं, अरे अरे नविका जी, नविका जी ये अपना कॉम्प्रिहेंशन और ऐसे चला रहे हैं, ये ये आप चाहते हैं कि हम बैठ के सुनते रहें?
अब इस आधार पर श्रीमती सोनिया गांधी के खिलाफ जांच तो नहीं की जा सकती।
आपके आपके मंत्री पोर्टफोलियो में 33 परसेंट की 33 परसेंट लोगों के खिलाफ रेप और मर्डर का आरोप था, किडनैपिंग का आरोप था, आपने जांच करवाया?
एक विदेशी मैगजीन ने उनको दुनिया में भ्रष्टाचार के आधार पर तीसरी सबसे अमीर महिला बताया। इसके आधार पर जेपीसी का गठन तो नहीं हो सकता है। एक
चलिए
2019 भी मंत्री
व्यक्ति ने जो है, ये बीच में
चलिए, मैं समय दूंगी,
मंत्री बने आपके,
कौन बोल रहे हैं भाई?
मैं समय दूंगी,
उसमें 53 परसेंट
नाविका जी, मैं
लेकिन
के
तो किसी के बीच में बोल
लेकिन प्रेम
लोगों के ऊपर आरोप
नहीं रहा,
शुक्ला जी,
था।
ये कौन बीच में बोल रहे हैं?
अगर अगर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में कोई तथ्य नहीं है तो उस पर भी एक स्टेटमेंट आ जाना चाहिए।
क्यों भाई आप इतना उत्तेजित क्यों हो रहे हैं?
लेकिन तौफीर तौसीफुर रहमान साहब का एक सवाल है। तौसीफुर रहमान, आपका पॉइंट क्या है?
अडानी के शेयर कैसे गिर गए? अडानी
नहीं मैम देखिए, ये जो इतना लंबा ऐसे और कॉम्प्रिहेंशन दे रहे कि उसी से हम निबंध लिख देंगे, आप आप आपको कोई चीज का आइडिया है कि 2014 में जब आपकी पोर्टफोलियो बन रही थी आपके सरकार की, उसमें 33 परसेंट जो आपके मंत्री थे उनके ऊपर मर्डर, रेप और किडनैपिंग का आरोप था, आपने जांच किया? 2019 में जब आपका मंत्री का वो पोर्टफोलियो बन रहा था, 53 परसेंट आपके मंत्री के ऊपर रेप, मर्डर और सबके ऊपर आरोप था, आपने जांच किया? आपने जांच तो बहुत दूर की बात है, उनको फूलों का माला पहनाया, मगर जहां पर जरा सा भी धुआं निकलता आप उसके घर में ईडी भेज देते हैं, आप उसको चोर बना देते हैं, उसके फैमिली के सामने उसकी बेइज्जती होती है, ये जायज है?
मैं जरा ऑडियो ठीक कराइए, मैं सुन नहीं पा रहा हूँ लगातार ये क्या कह रहे हैं, मैं सुन नहीं पा रहा हूँ।
आप कहां से सुन पाएंगे? आपको जो बोलना होता आप सही सुनते, उसके बाद आप बहरे हो जाते हैं।
ऑडियो नहीं ठीक है।
नहीं, मैं मैं दोबारा आपका आपका फोन लाइन दोबारा कनेक्ट कर रही हूं प्रेम शुक्ला जी, लेकिन तौसीफ तौसीफुर रहमान साहब, तौसीफुर रहमान साहब, अगर अगर आप क्रिमिनल कंप्लेंट्स की बात कहें तो रेप हो, मर्डर हो, दंगे हो,
अरे ये करप्शन का चार्ज जो आपने शुरू करवाया है, आप देखिएगा छह महीने के अंदर नविका जी पूरा भारत एक होगा, पूरा भारत एक होगा। ये जो ये जो डेमोक्रेसी की मर्डर हो रही है, ये जो जमहूरियत की मौत हो रही।
रही है।
ऐसे ऐसे आरोप तो कई लोगों पर लगे हुए हैं, चाहे आप किसी भी असेंबली को देख लीजिए, किसी भी विधानसभा को देख लीजिए या आप संसद को देख लीजिए, तो इसमें किसके कितने हैं, खाली स्टेटिस्टिकल नंबर है।
आप देखिएगा पूरा भारत एक होगा। हाँ तो ईडी बचाइए उनके यहाँ, तो उनके तो उनके ऊपर जांच होगा।
लेकिन प्रेम शुक्ला जी जो सवाल पूछ रहे हैं तौसीफ उर रहमान साहब, इसका जवाब दीजिए, इसका जवाब दीजिए कि जो दूसरों पर सवाल उठा रहा है पहले तो उसको पूरा पाक साफ होना चाहिए।
नविका जी, जांच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
ये ये लब्बो लबाब उनके सवाल का ये है, जवाब दीजिए।
नाविका जी, मैं सुन नहीं पाया उनको क्या कह रहे हैं, मैं सुन नहीं पाया हूँ ऑडियो प्रॉब्लम से। क्या प्रश्न है फिर से जरा दोहराएंगे आप?
नहीं, वो उनका उनका लब्बो लबाब सवाल का ये है कि जो दूसरों के बारे में इतना इन्वेस्टिगेशन करा रहे हैं उनको तो ऊपर होना चाहिए ना, बिल्कुल पाक साफ होना चाहिए।
मैं मैं फिर से रिपीट कर दूंगा।
आपकी पार्टी के कई संसद सांसदों के ऊपर रेप के और क्रिमिनल कंप्लेंट्स हैं, ये भी उनका कहना है।
निश्चित तौर पर है पाक साहब। देखिए देखिए उन सांसदों की कंप्लेंट पर तो कार्रवाई हो नहीं रही है और जिस पर कंप्लेंट है उसकी ट्रायल चल रही है, उन पर आ जाएगा फैसला। आप कृपा करके बताइए, सीबीआई के डायरेक्टर पर कोई कंप्लेंट है क्या?
कौन सी कार्रवाई, कौन सी कार्रवाई?
ईडी के डायरेक्टर, भाई जांच कौन कर रहा है?
फूल पहना के कार्रवाई हो रही है?
सीबीआई कर रही है, ईडी कर रही है, इनकम टैक्स कर रहा है, और उनके अगर ऊपर पास प्रथम दृष्टया प्रमाण आता है तो उस प्रमाण के आधार पर क्या उनको कार्रवाई नहीं करनी चाहिए?
कौन सी कार्रवाई? लड्डू खिला के, लड्डू खिला के कार्रवाई, फूल पहना के कार्रवाई, कौन सी कार्रवाई भैया, कौन सी कार्रवाई? आपके कोई भी मंत्री के घर में आज तक ईडी गया है?
अब इस आधार पर तो Mamata Banerjee का पूरा कैबिनेट जो है वो पूरी तरह से जो है Mamata Banerjee का कैबिनेट वो भ्रष्टाचारियों का अड्डा है।
आपके कोई भी मंत्री को कॉलर पकड़ के बाहर निकाला गया है? क्या उनके फैमिली के सामने उसके हस्बैंड को बेइज्जत किया गया है?
और Mamata Banerjee एक ये बीच में क्यों बोल रहे हैं?
नहीं किया गया है। क्यों? क्योंकि वो नरेंद्र मोदी के
नाविका जी, ये क्या
नहीं नहीं
पॉकेट में रहते
तरीका है?
नहीं नहीं, पर
हैं।
एक तो ऑडियो
तौसीफुर
मैंने
ठीक से नहीं आ रहा है
रहमान,
कहा ना आपसे पहले
और फिर
तौसीफुर रहमान साहब,
भी,
से बीच में बोले जा रहे हैं
आपका क्या
चोर निकले हैं लुटेरों
लगातार।
कहना है कि जिनके घरों से बंडल बंडल ट्रंक ट्रंक निकले पैसे, उनके ऊपर कार्रवाई ना हो क्योंकि BJP के किसी नेता के ऊपर कार्रवाई नहीं हुई है, ये दलील शायद किसी के गले नहीं उतरेगी।
को बचाने। गलत है, गलत है, जमहूरियत को बचाना चाह रहे हैं। मैंने मैंने नहीं कहा कार्रवाई नहीं होनी चाहिए।
शुभ्रांश राय जी, एक मिनट, ये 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 पैसे, ये ये तस्वीरें, ये ये तस्वीरें, ये तस्वीरें देख लीजिए, ये पार्था चैटर्जी, पा, पार्था चैटर्जी के साथ वहां पर उनके आ, आ, जान, उनके एसोसिएट जान पहचान वाली अर्पिता के घर से ये जो ये जो बंडल निकले थे दो दो हजार के, और ये ये किस लिए, किस लिए कि आपको नौकरी मिलेगी तब जब आप पैसे खिलाओगे।
आप नहीं, मैंने कौन सा दलील दिया है? मैंने कौन सा दलील दिया? आप अपने वहां पर भी तो देखिए, नविका जी, उनको चप्पल मार के ले जाइए जिनके घर से पैसे निकल रहे। अदानी के ऑफिस पे छापा मारा आप लोग ने, अदानी के ऑफिस में छापा मारा गया। नविका जी, नविका जी, अदानी के घर में छापा मारा नहीं, कोई नहीं, किसी ने नहीं मारा।
जिनके घर में चूल्हा नहीं जल रहा उनसे पैसे लिए गए थे। कम से कम आप तो इस तरह की बात ना करें तो बेहतर है।
नविका जी, नविका जी,
शुभ्रांश राय जी, शुभ्रांश राय जी, मेरा मेरा सवाल आपसे ये है कि काफी
नहीं नहीं, मैं मैं बिल्कुल बात करूंगा, उनको जेल भेजिए, मैं उनसे बचाना नहीं चाहता, मैं उनको नहीं बचा रहा हूं, वो कोर्ट डिसाइड करेगा।
ठीक है, चलिए चलिए ठीक है, नहीं नहीं ठीक है, लेकिन लेकिन कानूनी कानूनी कार्रवाई को आपको रिस्पेक्ट भी तो करना पड़ेगा ना।
अंबानी के घर में छापा मारा गया क्या जो इतना बड़ा इतना बड़ा घपला हुआ? नविका जी, एक छापा मार के दिखाइए ना। अगर अगर BJP के एक भी औकात है, एक छापा मार के दिखाइए अदानी को।
और शुभ्रांश राय जी, मेरा सवाल आपसे यही है, कानूनी कार्रवाई, आप इसको सत्यमेव जयते कह रहे हैं, चलिए दो दो साल की सजा, बहुत लोगों का कहना है, बहुत से लीगल एक्सपर्ट्स का भी कहना है कि ये बहुत एक्सट्रीम है, तो इसका इसका जो रिड्रेसल है इस प्रॉब्लम का वो तो कोर्ट में होगा ना।
क्या इस वक्त कांग्रेस पार्टी जो इस देश में सबसे लंबा राज कर चुकी है, जो आ, आ, इस देश में इंडिपेंडेंस के समय से जिसने इतनी भूमिका निभाई है, क्या आज वो ये कहेगी कि इस देश का कानून ना माना जाए, लोग सड़कों पे आ जाएं और इसे एक सड़क का मुद्दा बना दें जो असल में न्यायालयों का मुद्दा है?
नविका जी, तीन चार बातें हैं, प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है, बीच में मत आइएगा, मैं बहुत सुन चुका हूं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, पार्लियामेंट का फ्लोर, विधानसभा का फ्लोर पे जो कुछ कहा जाता है वो परमानेंट रिकॉर्ड है भारत के इतिहास में। तो जो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने Narendra Modi का रिश्ता अडानी के साथ बताया और दिखाया है, जिसपे अब तक भारतीय जनता पार्टी चुप है, ये साफ साफ बताता है कि भारतीय जनता पार्टी Narendra Modi जी खासकर भ्रष्टाचारी है। इसके तीन चार उदाहरण मैं देता हूं। आप सवाल थोड़ा उल्टा करते हो, सवाल सीधा। भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचारी थी, इसीलिए तो उनके सबसे मजबूत सहयोगी शिवसेना ने उनको छोड़ दिया किसानों के मुद्दों पे।
आपसे भी नाराज चल रहे हैं आजकल, सावरकर के मुद्दे पर आपसे भी नाराज चल रहे हैं, मना लिया कि नहीं?
भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचारी थी, इसीलिए उनके सबसे दूसरे मजबूत सहयोगी नीतीश मैडम प्लीज नीतीश कुमार जी ने उनको छोड़ दिया। मैडम प्लीज प्लीज, अब फिर आप बीच में, मैं बार बार आपको कहता हूं आप BJP की फील्डिंग मत करिए मैडम, बोलने दीजिए प्लीज। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, भ्रष्टाचार का जीता जाता उदाहरण, भारतीय जनता पार्टी के जितने सहयोगी ने उनको छोड़ा, दो कारण, BJP का भ्रष्टाचार या BJP ने पीछे से उनकी पीठ में खंजर चोपा है। और एक और बात, मैं आपको एक डेट बताता हूं, 12 सितंबर 2018 एएनआई की, की डेट है, एएनआई की बाइट है, जिसमें इस देश का भगोड़ा लुटेरा विजय माल्या कहता है कि मैं जाने से पहले भारतीय जनता पार्टी के वित्त मंत्री, उस समय के वित्त मंत्री अरुण जेटली थे जो स्वर्गीय हो गए हैं अब, उनका बहुत सारा हृदय में सम्मान है, लेकिन एक बात वो कहकर गए कि वो उनसे मिलकर इस देश से भागा। ये भारतीय जनता पार्टी के घोटाले और भ्रष्टतम का साक्षात उदाहरण है। अब आपने एक दो लोगों का और जिक्र किया, तो देखिए एक बात बिल्कुल साफ है, देश के चुने हुए चुने हुए मैडम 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 प्लीज, आपको नविका जी अगर आपको बोलना है तो दूसरे को क्यों बुला रही हैं आप?
अगर शुभ्रांश राय जी आप उनको आप उनको नमन और याद कर रहे हैं तो आपको याद होगा कि इस स्टेटमेंट के बाद एएनआई का एएनआई का जो आप स्टेटमेंट बता रहे हैं, इसके बाद श्री अरुण जेटली जी ने मुझे एक इंटरव्यू भी दिया था जिसमें उन्होंने बताया उन्होंने बताया कि वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, पार्लियामेंट में थे और कोई बातचीत नहीं हुई, पार्लियामेंट के कॉरिडोर में मिलना हुआ था जाते जाते और आते आते।
आप चुप तो रहिए, मुझे जवाब देने के लिए आपने बुलाया है ना, ये जवाब मुझे प्रेम शुक्ला जी देंगे तो अच्छा लगेगा। आप बिना बात के थर्ड मैन की फील्डिंग क्यों कर रही हैं? चुपचाप बैठिए ना, सुनिए तो भाई, देश को जानने दीजिए कि आप कितने बड़े भ्रष्टाचारी पार्टी की वकालत कर रही हैं।
और इसको अगर आप कहें तो आपको मैं पुराना इंटरव्यू भी उनका भेज दूंगी, लेकिन लेकिन मुद्दा मुद्दा प्रेम शुक्ला जी जो उठाया है शुभ्रांश राय जी ने, और और सावरकर की बात मैंने आपसे पूछी तो आपको मिर्ची लग गई।
ऑलरेडी एक राज्य के मुख्यमंत्री ने सारी बातें विधानसभा के फ्लोर पे कही है, जिसको जब देखना वो सारा रिकॉर्ड विधानसभा में मौजूद है। लेकिन एक बड़ी बात साफ साफ शब्दों में सुन लीजिए, ये देश पूछेगा कि हम सांसद बना के लोगों को पार्लियामेंट भेजते हैं सिर्फ बंगले में रहने के लिए नहीं, फ्री की सुविधा उपयोग करने के लिए नहीं।
अरे भैया अरे भैया अखबारों में छप रहा है, रोज शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के लोग आकर हमारे चैनल पर कह रहे हैं, मैंने आपको सवाल पूछ लिया तो मैं BJP की प्रवक्ता हो गई।
अगर हिंडनबर्ग ने रिपोर्ट दिया है कि अडानी ने घोटाला किया है, तो ये सबसे बड़ा सवाल है कि वो बीस हजार करोड़ रुपए, सुनिए मैडम, सुनिए सुनिए सुनिए, वो बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं?
आपको आरोप लगाना है आप किसी पर भी लगा सकते हैं, आप नेता हैं, आपको खुली चोट है, छूट है, हम तो बस छोटे से पत्रकार हैं।
Narendra Modi जी के हैं।
लेकिन प्रेम शुक्ला जी, प्रेम शुक्ला जी, सवाल सवाल इस वक्त ये उठ रहा है जो शुभ्रांश राय जी ने उठाया कि
एक मिनट रुकिए तो सही, सुन तो लीजिए। अरे मैडम आप please don't play victim card, आप सबसे बड़ी खिलाड़ी है, प्लीज
Don't play victim card.
Arvind Kejriwal ने जो कहा है विधानसभा के पटल पर कहा है, उन्होंने विधानसभा में कहा है, अब इसका कोई जवाब आना चाहिए या नहीं, क्योंकि विधानसभा के अंदर BJP के तीन ही विधायक हैं, बाकी बाकी जो विधायक हैं वो आम आदमी पार्टी के हैं।
सुनिए एक बात बताइए, वो बीस हजार करोड़ किसके हैं? Narendra Modi जी के, भाजपा के? ये आपको बताना होगा। देश पूछ रहा है बीस हजार करोड़ किसके हैं, भारतीय जनता पार्टी के या Narendra Modi के? ये देश पूछ रहा है, आप जवाब दीजिए।
इस पर क्या कोई आ, आ, एक्सप्लेनेशन या कोई स्टेटमेंट आना चाहिए या नहीं? नहीं तो ये फैक्ट गिना जाएगा, इस बात का जवाब दीजिए।
देखिए, अनर्गल प्रलापों के कोई उत्तर नहीं होते और जिस तरह की बातें श्रीमान शुभ्रांश राय करें, आदरणीय प्रधानमंत्री जी को बिना किसी प्रमाण के भ्रष्टाचारी कहने का दुष्कर्म कर रहे हैं और जिनके खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप हैं, जो बेल पर है, श्रीमती सोनिया गांधी 420 के आरोप में, फंड जो है यहां वहां करने के आरोप में, गबन करने के आरोप में, देखिए फिर बीच में बोलने लगे, ये जरा इनको शांत
सर, मैं मुख्यमंत्री के शब्द को कॉपी कर रहा हूं, प्लीज एक रिक्वेस्ट है, वो दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री हैं, दिल्ली की जनता ने उनको मुख्यमंत्री बनाया और ये बात उन्होंने विधानसभा के फ्लोर पे कही है। मैं मुख्यमंत्री के शब्द को आपके साथ कह रहा हूं और आपको चैलेंज
शुभ्रांश राय जी,
कराइए, ये अभद्रता बंद कराइए
करता हूं कि आप जवाब दीजिए,
शुभ्रांश शुभ्रांश राय
जरा नाविका जी,
आपकी पार्टी जवाब दे,
जी, आप सबके
अभद्रता बंद कराइए,
Narendra Modi जी जवाब दे कि उन्होंने
ऊपर नहीं बोल सकते।
नाविका जी अभद्रता
विधानसभा के
शुभ्रांश राय जी,
बंद कराइए।
फ्लोर पे गलत कहा, वरना जब तक हिंदुस्तान और हिंदुस्तान की धरती रहेगी, दिल्ली
कुछ तो नियंत्रण रखिए। आप आप बोलते रहेंगे तो जनता सुनेगी
देखिए इनको
विधानसभा पे कहा
कैसे?
बकवास बंद कराइए
जनता
हुआ वो वक्तव्य
जरा, जरा
सुनेगी कैसे? मैं एक मैं
रिकॉर्डेड है।
बकवास बंद कराइए
सबके फेडर डाउन कर दूंगी, एक एक पैनलिस्ट को बोलने का समय दूंगी अगर आप इस तरह से अगर आप इस तरह से डिसरप्ट करते रहे।
नाविका जी, बकवास बंद कराइए।
प्रेम शुक्ला जी, अपनी अप, अपनी बात पूरी कीजिए।
नविका जी,
तो जिसके खिलाफ गबन का आरोप है उस श्रीमती सोनिया गांधी की आराधना करने में, मक्खन लगाने में स्वयं को धन्य पाने वाले श्रीमान शुभ्रांश राय 420 की केस में जो एक्यूज्ड है वो भ्रष्टाचारी है।
सर सत सत नमन सर, प्रयास वही आप भी कर रहे हैं।
आदरणीय Narendra Modi ji पर एक भी दाग कोई लगा नहीं सकता।
सत सत नमन सर, प्रयास आप भी वही कर रहे हैं।
और जो पाठशाला की जगह मधुशाला खोलकर भ्रष्टाचार की फिर पीछे बोलने लगे, फिर पीछे बोलने लगे नाविका जी, फिर बीच में बोलने लगे, ये चोकर क्यों रहे हैं भाई, काहे चोकर रहे हैं?
बताइए कि Narendra Modi जी भ्रष्टाचारी हैं कि नहीं? एक मुख्यमंत्री ने आपके ऊपर आरोप लगाया है। सर, मैं कह रहा हूं एक मुख्यमंत्री ने आरोप लगाया है कि Narendra Modi भ्रष्टाचारी हैं। आप दिल्ली के मुख्यमंत्री को जवाब दीजिए, आप पार्लियामेंट के फ्लोर से जवाब दीजिए।
आराम से शांत हो जाइए, शांत हो जाइए शुभ्रांश बाबू, शांत हो जाइए। आप भ्रष्टाचारियों के तलवे चाटिए जाके, हम हम ईमानदारों के साथ रहेंगे।
अब ये सत्य नहीं सुनेगा। उन्होंने नरेंद्र
बिल्कुल, मैं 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 ये सवाल अब कुलदीप कुमार जी से पूछना चाहती हूं।
क्या तरीका है? मैं तो इनके बीच में नहीं बोल रहा था ना। नाविका जी क्या तरीका है?
कुलदीप कुमार जी, दो
अभद्रता क्यों, अशिष्टता क्यों कराई जा रही है?
प्रे, हाँ, प्रेम शुक्ला जी तीस सेकंड में अपनी बात कहिए।
मेरी बात ही नहीं पूरी हुई, कोई मतलब नहीं रह गया। नाविका जी, मैं
जी जी,
नाविका जी जिस तरह से, और अरविंद केजरीवाल जो थूक कर चाटने के लिए कुख्यात हैं, उन्होंने अरुण जेटली जी के बारे में झूठ बोला, माफी मांगी। उन्होंने जो है कपिल सिब्बल के बारे में झूठ बोला, माफी मांगी। नितिन गडकरी के बारे में झूठ बोला, माफी मांगी। आज भी अगर वो सदन के बाहर बोलते तो नाक रगड़ कर माफी मांगते, वो इनकी दशा है। और मधुशाला की जगह पाठशाला की जगह मधुशाला खोलने वाले शिक्षा मंत्री, और जो कहते थे कि आरोप लग जाए तो उसको इस्तीफा देना चाहिए, सत्येंद्र जैन नौ महीने जेल में रहा, उसके बाद भी शर्म नहीं आई उनको, तो नहीं आई, आशुतोष जी की सलाह के बाद भी शर्म नहीं आई। आशुतोष जी ने आर्टिकल लिख के अपने पुराने साथी को सलाह दी, उसके बाद भी केजरीवाल इतने बेशर्म हैं, इतने बेहया हैं कि
नविका जी,
ऐसे ऐसे शब्दों का प्रयोग ना किया जाए, इत, ऐसे शब्दों का प्रयोग ना किया जाए प्रेम शुक्ला जी,
उनका उन्होंने जो है डॉक्टर सत्येंद्र जैन जैसे भ्रष्टाचारी को कारागार में रहने के बावजूद संरक्षण देने का
जी, नविका जी,
मैं बार बार कह रही हूं, अपनी बोली पर हर किसी को नियंत्रण रहना चाहिए।
दुष्कर्म किया। अरे आप कैसे वो पिछवाड़ा मैंने कह दिया, आप नाराज हो गई।
आप लोग इतना पर्सनल
वो लोफर लंपट कह रहे थे आप,
नविका जी मौका
कमेंट करते हैं
आपत्ति नहीं है।
दीजिए
कि कि
मगर हिंदी
बोलने का।
जनता कई बार शर्मा जाती है कि ये इतना पर्सनल कमेंट क्यों हो रहा है।
पिछवाड़ा का मतलब बैकयार्ड होता है, उस पर आपको आपत्ति नहीं, लेकिन लोफर
कुलदीप
चेहरा आपका दिख रहा
पर
कुमार जी,
है।
आपको आपत्ति नहीं हुई, आपको गुंडे पर आपत्ति नहीं हुई।
कुलदीप कुमार जी, एक बात तो तय है, एक बात तय है कि सत्येंद्र जैन काफी महीनों से जेल में है, कई बार बेल एप्लीकेशन हुआ, कोर्ट से कोर्ट से कोई भी उन्हें आ, आ, मिला नहीं कोई भी आ, आ, रिलीफ।
कुलदीप कुमार ने भारतीय जनता पार्टी में लोफर रहते हैं ये कहा, आपको आपत्ति नहीं। मुझे तो हिंदी ज्ञान पर अत्यंत आश्चर्य हो रहा है।
उसके बाद मनीष सिसोदिया जी, वहां भी बेल की एप्लीकेशन लग रही है, अभी तक रिलीफ नहीं मिला है।
नविका जी,
मैं पूछना चाहती हूं, अब इस मुद्दे को आप बदले की राजनीति, वेंडेटा पॉलिटिक्स कहेंगे या न्यायालय जो कह रहा है उसका इस देश में कुछ तो सम्मान होगा?
नविका जी, मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि आप कृपया बराबर का मौका दीजिए, एक तरफा डिबेट मत कराइए, क्योंकि वो अपनी बात पे चले जाते हैं, मुझे मौका नहीं मिलता। चलिए मैं शुरू करता हूं, मैं फैक्ट पे बात करता हूं। नवी-, नविका जी, मुझे प्रेम शुक्ला जी बताएं कि उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके 2014 तक भारत ने पंद्रह, पचपन करोड़, पचपन लाख करोड़ का कर्जा लिया और उसके बाद 2014 से लेकर 2022 तक पिचासी लाख करोड़ का कर्जा लिया। ऐसा इन्होंने क्या किया है बता दें। ये बताएं कि मुंबई का जो एयरपोर्ट है वो जीवी के कंपनी के पास था, उसके यहां पर 2020 में 28 जुलाई को रेड होती है और उसके एक महीने बाद उस एयरपोर्ट के अंदर जो 74% की हिस्सेदारी है वो अडानी को मिल जाती है। इसके बारे में बताएं ये मुझे क्या कहेंगे, क्या सत्तासी हजार करोड़ रुपए एलआईसी के इन्वेस्ट कराने के लिए, मेरी नहीं नहीं मेरी बात पूरी होने दीजिए, बिल्कुल मेरी बात पूरी होने दीजिए,
कुलदीप कुमार जी, मैं आपको यहीं रोकूंगी। आपने आपने शायद स्टेटमेंट जीवी के ग्रुप का नहीं सुना। ओ, ये सवाल उनसे पूछा गया था, उन्होंने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट भी दिया था और कैमरा पे भी कहा था कि हमने अपनी अपनी जो परसेंटेज है उसको ऑफलोड किया मार्केट में, मार्केट में ये ऑफलोड किया और हमने अपनी मर्जी से किया।
मेरी बात मेरी बिल्कुल नविका जी, नविका जी मेरी बात पूरी होने दीजिए, नविका जी मेरी बात पूरी होने दीजिए, नविका जी, नविका जी मेरी बात का जवाब भाजपा प्रवक्ता दे देंगे, आप मेरी बात, नविका जी ये बिल्कुल ठीक नहीं है, नविका जी, नविका जी, नविका जी बिल्कुल गलत बात है, नविका जी बिल्कुल गलत बात है, नविका जी बिल्कुल गलत बात है, आप बिल्कुल गलत बात है नविका जी, मेरी जो नविका गलत बात है, नहीं बिल्कुल बिल्कुल गलत बात है नविका जी, अगर नहीं करानी डिबेट तो मना कर दीजिए, नहीं गलत बात है, गलत बात है।
तो रजत सेठी जी, रजत सेठी जी, इसको भी मनाना एक राजनीतिक मुद्दा, कोर्ट में केसेस, जो जो कंपनियां बेच रही हैं, खरीद रही हैं। कुलदीप जी, कुलदीप जी मैं आऊंगी, लेकिन फैक्ट्स को तोड़ना मरोड़ना सही नहीं है और आप फैक्ट फैक्ट्स को आप तोड़ मरोड़ नहीं सकते। मैं जीवीके का स्टेटमेंट निकालने को कह रही हूं, हमारे पास साउंड बाइट भी है, हमने चलाई थी।
नविका जी, अडानी को क्या श्रीलंका के अंदर विंड प्रोजेक्ट नहीं दिलाया गया?
लेकिन रजत सेठी जी, हर चीज को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाए तो सच कभी खड़ा हो पाएगा?
क्या प्रधानमंत्री जी ने इस देश के लोगों के साथ धोखा नहीं किया?
और क्या भ्रम की दुनिया में अब इस देश की जनता को धकेला जा रहा है?
क्या प्रधानमंत्री जी ने इस देश के लोगों के साथ गद्दारी नहीं की?
देखिए नविका जी, ढकेलने की कोशिश तो है, बट आप देख तो रही हैं किस तरह की विश्वसनीयता है इसमें नेताओं की।
क्या उन्होंने अडानी के पीछे खड़े होके पैसा नहीं कमाया? प्रधानमंत्री जी ने, प्रधानमंत्री जी ने श्रीलंका के राजपक्षे से मिलकर विंड प्रोजेक्ट अडानी को दिलाने का काम किया।
तमाम नेता है, आके तृणमूल तृणमूल वाले रेप की बात करते हैं, जहां पर उनके सारे ग्रास रूट लीडर्स रेप, घरों को जलाना, आदिवासियों और दलितों के अगेंस्ट में अत्याचार करना, इस सब के लिए कुख्यात हैं।
प्रधानमंत्री जी ने एलआईसी को सत्तासी हजार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने के लिए कहा अडानी की कंपनी के अंदर। प्रधानमंत्री जी ने किस प्रकार से अडानी के पीछे खड़े होके पैसा कमाने का काम किया।
आम आदमी पार्टी को देख लीजिए, यहाँ अरविंद केजरीवाल हैं। अरविंद केजरीवाल के पास हिम्मत नहीं है कि वो सदन से बाहर आके इसी स्टेटमेंट को मीडिया के सामने दे सके। मैं खुला चैलेंज करता हूं आपके मंच पे कि अगर वो उनको ये स्टेटमेंट देना है और सच में उनके अंदर उनको लगता है कि वो सच बोल रहे हैं, तो मीडिया के सामने आके बोल दीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
अरे दो जवाब तुम्हारे में हिम्मत अडानी के ऊपर, तुम्हारे अंदर हिम्मत हो तो अडानी में जवाब दो, जवाब दो अगर हिम्मत है तो अडानी के ऊपर दो ना।
नहीं बोल सकते नविका जी, ये जनता मूर्ख नहीं है। ये लोग सोचते हैं कि जनता मूर्ख है, यही अंतर है।
नविका जी ने मेरी आवाज को बंद कर दिया ना अभी अभी नविका जी ने मेरी आवाज को बंद कर दिया क्योंकि मैं अडानी के बारे में बोल रहा था और नविका जी भी नहीं सुनना चाहती अडानी के बारे में, नविका जी भी नहीं सुनना चाहती अडानी के बारे में।
आप नहीं बोल सकते जो आपने बोला है सर। ठीक है, आप देखिए, आप लोग आप लोग अपनी राजनीति करते रहिए। आप लोग जिस प्लैंक पर आए थे राजनीति करने, वो था एंटी करप्शन।
कुलदीप कुमार जी, आपकी आवाज पूरी आ
आज आप
अरे एयरपोर्ट
रही है, पूरी दुनिया को,
पर वो
बेच दिया, पोर्ट बेच दिया, सब कुछ बेच दिया, एयरपोर्ट बेचा, पोर्ट बेचा, सब कुछ बेचा, लेकिन नविका जी आपने मुझे इंटरप्ट किया, आपने अडानी का घोटाला खोलने से मुझे रोका।
पूरी पूरे देश को सुनाई दे रही है आपकी आवाज। मैंने किसी का बंद नहीं किया, मैंने किसी का माइक बंद नहीं किया। आप, आपको आरोप लगाना, आप आरोप लगाते रहिए, आपकी आवाज पूरी आ रही है अडानी पर।
अडानी जी,
आप अडानी के सवाल उठा रहे हैं, वो जनता सुन रही है।
नविका जी, प्रधानमंत्री जी ने पीएफ को कहा कि आप अपना पैसा अडानी को दीजिए।
लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि सिर्फ आप बोलेंगे बाकी किसी को समय नहीं दूंगी, तो ये ये थोड़ी सी ज्यादती हो जाएगी।
प्रधानमंत्री जी ने पीएफ को, पीएफ को कहा कि अपना पैसा अडानी को दीजिए।
चलिए चलिए कुलदीप जी, जनता के सवाल सुन लीजिए, मेरे मेरे सवाल छोड़ दीजिए, जनता के जवाब सवाल सुन लीजिए।
नहीं नविका जी, आप
जयदीप पाठक का अहमदनगर से सवाल है और इनका कहना है, मेरा सवाल सभी विपक्षी दलों से है, अगर इनके पास BJP के खिलाफ कोई सबूत है तो ये लोग अदालत क्यों नहीं जाते? ये ये सवाल है। और व्हाट्सएप पर कन्हैया कुमार का सवाल आया है, कह रहे खड़गे साहब ने कहा कि विपक्ष के पास से कोई छोटा मोटा भी मिला है तो उस पर भी कार्रवाई हो रही है, पर चोरी तो चोरी होती है, इसमें छोटी चोरी बड़ी चोरी की बात कहां से आ गई? चलिए तौसीफुर रहमान, पहले सवाल का जवाब दे दीजिए, आपके पास कोई सबूत है किसी के खिलाफ तो कोर्ट क्यों नहीं जाते?
नहीं, बिल्कुल जाया जाएगा नविका जी, बिल्कुल जाया जाएगा, उसको ठोस प्रमाण के साथ लिया जाएगा। बिकॉज हमारे पास तो नेशनल पावर में हम नहीं बैठे कि हम ईडी और सीबीआई और अगले जितने भी एजेंसीज हैं उनको हम ले लेंगे,
वो सब पाक साफ हैं, वो दूध के धुले हुए हैं।
प्रूफ रखेंगे।
उनको भी लिया जाएगा, मगर बिल्कुल प्रमाण के साथ लिया जाएगा ताकि हमारा कॉलर वापस नहीं पकड़ा जाए कि आपने कैसे कर लिया। यहां पर तो बंगाल में और जितने भी नॉन BJP राज्य के स्टेट है वहां पर तो ऐसे किसी को भी उठा लिया जाता है और बाद में प्रमाण दिया जाता है। ये प्रेम शुक्ला जो जो चिल्ला रहे, मैंने इसी के लिए तो आपसे पहले ही कहा कि चोर निकला है चोरी को बचाने। इससे बड़ा दुर्भाग्य और बदनसीबी भारत में क्या हो सकता है कि जो सबसे बड़ा चोर है और जो चोरी का साथ दे रहा है वो आज करप्शन की बात कर रहा है। इससे बड़ी इससे बड़ी और दुर्घटना हो सकती नहीं है भारत के साथ।
सुभ्रांश राय जी, सुभ्रांश राय जी, एक सवाल जो पब्लिक ने पूछा है वो ये कि खड़गे जी कह रहे हैं छोटी मोटी चीज भी पकड़ी जाए तो कांग्रेस पर धावा बोल दिया जाता है और बड़ी चीजों में BJP के ऊपर नहीं।
और क्या हो सकती है? जो अदानी अदानी के ऊपर बात करने से अरेस्ट हो रहा है।
क्या कांग्रेस का कहना है कि छोटी मोटी चोरियां छोड़ देनी चाहिए, उस पर एक्शन नहीं होना चाहिए?
मैडम, साफ साफ शब्दों में आप समझिए, ये देश पूछ रहा है कि अडानी की कंपनी में बीस हजार करोड़ रुपए सेल कंपनियों के माध्यम से किसके हैं, Narendra Modi जी के हैं या भाजपा के हैं? ये जवाब Narendra Modi जी को खुद देना पड़ेगा।
प्रेम शुक्ला जी, प्रेम शुक्ला जी, सीधा सवाल, सीधा सवाल है, आप सीधे सवाल का सीधा जवाब दीजिए, मैं आपको 45 सेकंड का समय देती हूं।
ये सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है। अभी हमने कर्नाटक में देखा, सुन लीजिए प्लीज, अभी हमने कर्नाटक में देखा कि वहां लोकायुक्त ने उनके विधायक और उनके पुत्र को पकड़ा, मामला खत्म, न कोई चर्चा न पर्चा।
चलिए शुभ्रांश राय जी, आपने आपने सवाल उठाया है, सवाल का जवाब ले लीजिए। प्रेम शुक्ला जी,
नहीं, इसका इनके पास प्रमाण इन्होंने पेश करना चाहिए। इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के पास कांग्रेस को जाने से किसने रोका है? ये इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के पास आज तक ये प्रमाण लेकर क्यों नहीं गए? Rahul Gandhi का और प्रियंका वाड्रा जिस तरह से राणा कपूर से ब्लैकमेल किया, उन्होंने दो करोड़ रुपए की पेंटिंग बेची, ब्लैकमेल करने की इनकी आदत है। चार सौ बीसी का अभियुक्त जो ब्लैकमेलर रहा हो, जिसका सिद्ध रहा हो, वो एक विदेशी जो ब्लैकमेलर कंपनी है उसके आरोप पर आरोप लगाए, अगर उसका प्रमाण तो जाए इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के पास, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जांच नहीं करे तो वो कोर्ट जा सकता है, लेकिन इनको सिर्फ हंगामा खड़ा करना है और इनको वसूली करनी है।
भाई साहब आप हिडनबर्ग की बात, आप एक मिनट अडानी की बात कर रहे हैं, अडानी की बात कर रहे हैं जिसके साथ Narendra Modi जी का रिश्ता है, ये बात विधानसभा के फ्लोर पे दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कह दिया है।
वसूली कंपनी 420 वसूली, 420 वसूली, वसूली कंपनी का जो है ड्रामा है,
दिल्ली के मुख्यमंत्री ने विधानसभा के फ्लोर पे बताया है कि अडानी के साथ मोदी का क्या रिश्ता है।
पब्लिक का एक और
अब देश पूछ रहा है, आप जवाब
वसूली
सवाल,
दीजिए,
कंपनी के कहने पे किसी
पब्लिक का एक और
वो बीस हजार करोड़ रुपए किसके
उद्योगपति को जो है
सवाल, विवेक का कोलकाता
हैं, वो
सताया नहीं जा सकता।
से सवाल है, विपक्षी पार्टी जनता को क्या समझती है?
बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं? सीधी बात, इतनी सी बात का जवाब।
ये एकजुटता किसके लिए है? क्या सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए है? ये सवाल कुलदीप कुमार जी जनता का है, इसका जरूर जवाब दीजिएगा। और मुंबई से संजय प्रजापति का भी एक सवाल है, कह रही हैं नाविका जी, आम आदमी को समझ में नहीं आ रहा है कि जो विपक्ष के दूसरे को देखना भी पसंद नहीं करता, आज वो एक टेबल पर बैठकर खाना खाने को क्यों तैयार है? आखिर विपक्ष को डर किस बात का है? कुलदीप कुमार जी,
नविका जी, नविका जी, इस देश के सारे भ्रष्टाचारी तो जाके भाजपा में शामिल हो गए हैं और ये बोलते भ्रष्टाचारी की बात करते हैं। हेमंत विश्व शर्मा के लिए बुकलेट जारी करते थे, उनका क्या हुआ? भ्रष्टाचारी नहीं है। कर्नाटक के एमएलए के यहाँ पर आठ करोड़ रुपए पकड़े जाते हैं, वहां सीबीआई ईडी नहीं जाती है।
यहीं से ना झूठ शुरू होता है जी।
शुभेंदु अधिकारी भ्रष्टाचारी नहीं है, मुकुल रॉय भ्रष्टाचारी नहीं है।
हिमंत बिस्वा शर्मा सीबीआई की कोर्ट ने कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया है।
लेकिन आज जिस प्रकार से अडानी के साथ मिलके, अडानी तो केवल कमीशन एजेंट है, मेन व्यक्ति तो प्रधानमंत्री जी हैं।
क्या होता है, एक झूठ बोलो उसको हर मंच पे आके झूठ बोला तो वो सच लगने लगता है। ये ये आम आदमी पार्टी की बहुत पुरानी टैक्टिक्स रह चुकी है।
प्रधानमंत्री जी ने किस प्रकार से इस देश की कंपनियों को लूटने का काम किया और सेबी क्या काम कर रही थी, सेबी क्या काम कर रही है?
सर मैं आपको ओपन चैलेंज करता हूं सर, आप जाके पहले गुवाहाटी गुवाहाटी सीबीआई कोर्ट का पहले वो तो पढ़
आप कह रहे हो चले जाओ, सेबी क्या करेगी,
बाप रे,
लीजिए क्या उन्होंने स्टेटमेंट किया, क्या वर्डिक्ट दिया है, उस केस का क्या हुआ, उस केस को आपने चैलेंज किया क्या?
ईडी क्या करेगी, सीबीआई क्या करेगी, क्या काम कर रहे हैं देश में? इनको नहीं दिख रहा क्या इन्होंने कितना मनी लॉन्ड्रिंग की है? इनको नहीं पता
ना तो आपको
माफ
विदेश में
फैक्ट्स एंड फिगर्स मालूम है
कीजिएगा कुलदीप
कंपनियां बना बना के
बारे में,
कुमार जी,
इन्होंने क्या किया है।
इसलिए मैं बोल रहा
कुमार, कुलदीप
विदेशों के अंदर कंपनियाँ
विश्वसनीयता की बात कीजिए,
कुमार जी, आपके पास कोई
बना बना के।
आप लोगों की पार्टी की विश्वसनीयता नहीं है, विपक्ष की विश्वसनीयता नहीं है।
भी सबूत है तो प्लीज टेबल पर रखिए। सबूत सबूत है तो टेबल पर रखिए। आपके सबूत जनता के सामने रखने को मैं तैयार हूं, लेकिन ये असेंबली का फ्लोर नहीं है कि कुछ भी बोलकर आप साइड से निकल जाएं।
आपको क्या सबूत चाहिए?
और आशुतोष जी, आशुतोष जी मेरा सवाल आपसे है, क्या क्या ये क्या ये आरोप जो हैं, अगर किसी भी विपक्ष के नेता के पास कोई भी सबूत होता तो क्या ये चुप बैठे होते?
आपको क्या सवाल, आपको क्या, नविका जी क्या प्रधानमंत्री अनपढ़ नहीं है? क्या प्रधानमंत्री अनपढ़ नहीं है? बताइए, आपको क्या सबूत चाहिए मैं देता हूं, बताइए। प्रधानमंत्री जी अनपढ़ है या नहीं है बताइए। नविका जी, प्रधानमंत्री जी अनपढ़ है या नहीं है बताइए आप।
और क्या सिर्फ एक दूसरे पर इस तरह के आरोप लगाने से इस देश के संविधान, इस देश के लोकतंत्र को बचाया जा सकता है?
नोटबंदी में लोगों की जान गई नहीं गई बताइए।
आशुतोष जी।
बहुत शानदार डिबेट करो।
देखिए नविका जी, सबूत इकट्ठा करने का काम इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज का होता है। अगर सबूत आम आदमी इकट्ठा करने लगेगा फिर तो फिर आप इस तमाम किसी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज की कोई जरूरत नहीं, ना ईडी की जरूरत है, ना सीबीआई की जरूरत है, ना पुलिस की जरूरत है, ना इनकम टैक्स, किसी की कोई जरूरत नहीं है। ये जो ये जो बात आजकल बार बार कही जा रही है कि आप कोर्ट जाइए, देश की जनता ने Narendra Modi को प्रधानमंत्री के तौर पर चुना है, भारतीय जनता पार्टी को सत्ता दी है, उनसे उम्मीद की जाती है कि सरकार वो चलाएं और जो गलत है उस गलत करें, जो सही है सही है। नहीं तो फिर इस देश के अंदर आप सरकार को हटा दीजिए, उसके उसकी जगह जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उन्हीं को प्रधानमंत्री बना दिए, सारे फैसले वही करेंगे बैठ के। तो ये ये जो तर्क BJP की तरफ से दिया जाता है, इस तर्क में कोई दम नहीं है।
नहीं नहीं आशुतोष जी, आशुतोष जी, आप चाहते हैं कि ये देश बनाना रिपब्लिक बन जाए, कोई भी किसी पे कोई भी आरोप लगा दे, चौकीदार चोर है लगाया फिर माफी मांग ली, आरएसएस को आ, ने गांधी को कत्ल किया माफी मांग ली, इस तरह के भी तो स्टेटमेंट्स हुए हैं। मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि जरूर जरूर उठाइए मुद्दे, अगर आपके पास भ्रष्टाचार के मुद्दे हैं जरूर उठाइए, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी तो रिस्पॉन्सिबल बयानबाजी होगी, या कोई भी कभी भी किसी कभी उठे आपको चोर कह दिया, कभी उठे मुझे चोर कह दिया, हर आदमी चोर ही है, जो घूम रहा है वो चोर है, क्या इस तरह देश चल पाएगा?
अब मैं
सवाल असल में यह है आशुतोष जी, इसका जवाब दीजिए।
देश तो देश देश चलाने की जिम्मेदारी तो भारतीय जनता पार्टी के ऊपर है, इसीलिए लोगों ने उनको 303 सीटें दी हैं। अगर वो नहीं चला पा रहे तो फिर ये सवाल उनसे पूछा जाना चाहिए। महत्वपूर्ण सवाल जो मैं बार बार कह रहा हूं कि भाई इस देश के अंदर न्याय व्यवस्था है ना या नहीं है न्याय व्यवस्था, लेकिन उसकी भी एक सीमा है। अगर अदालत के अंदर सबूत ही पेश नहीं किए जाएंगे तो जाहिर सी बात अगला आदमी बाइज्जत बरी हो जाएगा।
तो टू टू जी में टू जी में आपको लगता है भ्रष्टाचार हुआ था या नहीं हुआ था?
और, और
और सारे सारे आरोपी छोड़ दिए गए क्योंकि सबूत नहीं गए, ये सवाल कभी आपने कांग्रेस से पूछा था?
मैं आज मैं आज की तारीख मैं आज की तारा मैं मैं आज नविका जी नविका जी नविका जी ये सवाल तो हमें सुप्रीम कोर्ट से पूछना चाहिए और उन एजेंसी से पूछना चाहिए जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन किया, और उस अफसर की जवाबदेही होनी चाहिए जिसने इन्वेस्टिगेट किया। मैं बार बार कह रहा हूं कि आज जो स्थिति बन रही है, कल खुदा ना खास्ता अगर अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं रही और उधर से विपक्षी किसी की सरकार बन गई और उन्होंने BJP के खिलाफ जेल में भेजना शुरू कर दिया, फिर क्या होगा इस देश के अंदर? फिर तो पाकिस्तान जैसी स्थिति हो जाएगी कि जब हमारी सरकार होगी तो हमारे लोग हमारे लोग जो सिपाही हैं और किसी और की सरकार तो सारे के सारे विलन है।
तो कानून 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 तोड़ा मरोड़ा जाएगा, आप ये कह रहे हैं।
ये कानून का शासन चलना चाहिए जिसमें भारतीय जनता पार्टी।
चलिए पब्लिक के और सवाल डॉक्टर सर्वेश दवे रायपुर छत्तीसगढ़ से पूछ रहे हैं और दीपक भारती उज्जैन मध्य प्रदेश से पूछ रहे हैं पब्लिक के ये सवाल।
मेरा विपक्ष से सिर्फ एक ही सवाल है, क्या आप मोदी से इतना परेशान क्यों हैं? सिर्फ इसलिए क्योंकि वो आपकी दाल नहीं गलने देते?
मेरा सवाल यह है कि भाजपा भ्रष्टाचार पर जो एक्शन ले रही है तो ठीक है, पर जो कांग्रेस की जो वॉशिंग मशीन वाले आरोप हैं उस पर प्रधानमंत्री कब जवाब देंगे?
चलिए बहुत अच्छे सवाल पूछे हैं। आप मोदी जी से परेशान क्यों हैं सुभ्रांश राय जी? तीस सेकंड, तीस सेकंड, समय कम है।
नविका जी, कई बार चर्चा में टू जी टू जी आया है, शायद आप ये बताना भूल गई, मैं बताता हूं आपके दर्शकों कि टू जी को के सूत्रधार उस समय के सीएजी श्री विनोद राय ने, वो कहते हैं ना, अनकंडीशनल माफी मांगी थी। पत्रक अगर किसी को देखना होगा तो मैं अभी आपको टैग कर देता हूं, ये पूरे देश के सामने है। घोटाला घोटाला है मैडम। आज देश का सबसे बड़ा सवाल यही है कि अडानी के कंपनी में बीस हजार करोड़ रुपए वो किसके थे।
चलिए प्रेम शुक्ला जी, प्रेम शुक्ला जी, जनता का एक और सवाल, क्या BJP, क्या BJP की वॉशिंग मशीन है कि यहां जो भी आपकी पार्टी में आता है वो सफेद हो जाता है और बाकी जगह, बाकी जगह जो लोग हैं वो भ्रष्टाचारी हैं?
इस पे Narendra Modi जी को जवाब देना पड़ेगा, इस पे भारतीय जनता पार्टी को जवाब देना पड़ेगा। और जो देश के सुनिए और विधानसभा के फ्लोर पे जो दिल्ली के मुख्यमंत्री ने सवाल उठाए हैं उस पे भी भारतीय जनता पार्टी को जवाब देना पड़ेगा।
ये पब्लिक पूछ रही है, जवाब दीजिए।
नाविका जी, भारतीय जनता पार्टी चाल चरित्र वाली पार्टी है। हम किसी भ्रष्टाचारी को जगह नहीं देते हैं और कोई भ्रष्ट हमारे यहाँ के साफ नहीं हुआ है। हमारे यहाँ कोई जो है इस तरह की लॉन्ड्री नहीं है। हमारे यहाँ चरित्र निर्माण की जरूर व्यवस्था है और हमारे यहाँ कोई भ्रष्टाचार का ये आठ वर्ष नौ वर्ष बीत गए, एक भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है। इसलिए जो भ्रष्टाचार शिरोमणि है वो कांग्रेस परिवार जो है वो जबरदस्ती के आरोप लगा रहा है।
अच्छा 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 अच्छा,
लोग जो भ्रष्टाचार में सबसे बड़ी पारंगत श्रीमती सोनिया गांधी, जिन पर विदेशी पत्रिका कहती है कि लूट मचाकर वो जो है वो दुनिया की तीसरे चौथे नंबर की सबसे
मैं कुछ नाम बताता हूं शुक्ला जी, कुछ नाम बताता हूं, रुकिए तो सही। अरे रुकिए प्रभु, रुकिए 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 रुकिए। कर्नाटक का पेसीएम 40 परसेंट मॉडल
जनता ने
अमीर महिला
सुन
सबकी बात सुनी,
बन गई,
तो लीजिए,
जनता ने
और श्री 420
कर्नाटक का 40 परसेंट
सबकी बात सुनी।
Rahul Gandhi,
मॉडल,
ये डिबेट मुझे
जिनको तो कोई पार्टी में ले
कर्नाटक का 40
लगता है
नहीं रहा है।
परसेंट
भ्रष्टाचार
भारतीय जनता पार्टी
मॉडल याद है
का मुद्दा और
किसी भी
या भूल गए?
ये डिबेट आरोप प्रत्यारोप
भ्रष्ट व्यक्ति को अपना आसरा
कर्नाटक का।
का जो मामला है ये चलता रहेगा अब 2024 के चुनाव तक।
नहीं देती।
कर्नाटक में इसका सेमीफाइनल जरूर होगा इस साल मई में। आज मेरा नजरिया इस मुद्दे पर इतना ही है कि भारत की राजनीति में भ्रष्टाचार का मुद्दा नया नहीं है, लेकिन शायद ये पहली बार है कि जब भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार के एक्शन को लेकर राजनीति इतनी गर्म हो गई है। विपक्ष ये दलील दे सकता है कि भ्रष्टाचार के मामलों की जांच में ट्रांसपेरेंसी नहीं है, लेकिन जिन नेताओं के खिलाफ जांच हो रही है वो पाक साफ कैसे है, इसका क्रेडिबल जवाब विपक्षी खेमे से अब तक नहीं आया। यही मोदी सरकार की ताकत शायद है।
लेकिन जनता ये भी देख रही है कि ईडी सीबीआई का एक्शन कहां, कब और किस पर हो रहा है। मोदी सरकार को इसका जवाब जनता को जरूर देना होगा। अब जनता तय करेगी कौन क्या कर रहा है और कितना सही कितना गलत कर रहा है, क्योंकि पब्लिक सबकी बॉस होती है। और आज sawal public ka शो पर बस इतना ही। लेती हूं आपसे इजाजत। नमस्कार।